हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने लीगल चैनल Soch Par Prahaar में। दोस्तों मैं हूं advocate sunny sharma. दोस्तों आज का ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। ये वीडियो मेंटेनेंस के एक रीसेंट जजमेंट पर आधारित है। बहुत सारे लोग दोस्तों ऐसे होते हैं जिन, जिनकी इनकम जो है वो हाई साइड में होती है। सेकेंडली बहुत से लोग ये भी होते हैं, कोई कनाडा में वर्क कर रहा है, कोई यूएसए में कर रहा है, मतलब out of the country work कर रहा है, और उसकी जो सैलरी आती है वो वहाँ की करेंसी में आती है। मान लेते हैं कोई अमेरिका में अमेरिकन डॉलर में उसको सैलरी मिलती है, तो उसके लिए प्रॉब्लम हो जाती है, क्योंकि वाइफ अगर इंडिया में केस करती है तो क्या करती है, उसकी सैलरी को इंडियन रुपीज में कन्वर्ट करके दिखाती है कि ये तो छः लाख रुपये सात लाख रुपये मंथली कमाता है। अब ऐसे में उनके साथ बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है, क्योंकि बहुत बड़ी अमाउंट दिखाई देती है और उसके आधार पे मेंटेनेंस बच जाए तो बड़ी दिक्कत आ जाएगी। आज का ये जजमेंट ऐसा बताने वाला हूं जिसमें पत्नी के मेंटेनेंस को बिल्कुल जीरो कर दिया गया, एक रुपया भी पत्नी को नहीं लगाया गया। तो दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट ये जजमेंट आप सभी लोगों के लिए रहेगा, आखिरी तक वीडियो में बने रहिएगा। और अभी तक भी चैनल को Subscribe नहीं किया है तो फटाफट चैनल को Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल पर जरूर क्लिक कर लें, ताकि इस चैनल पर आने वाली इस प्रकार की सभी वीडियो की निरंतर जानकारियां आपको मिलती रहें। दोस्तों आज मैं आपको बताता हूं कि एक पत्नी ने section 24 HMA की एक एप्लीकेशन लगाई, उसमें उसने खुद के लिए मेंटेनेंस मांगा, बच्चे के लिए भी मेंटेनेंस मांग लिया। अब दोस्तों सारे मामले के तथ्यों और परिस्थितियों को देखते हुए जो फैमिली कोर्ट थी, फैमिली कोर्ट ने पत्नी का जो मेंटेनेंस था वो कर दिया खारिज और बच्चे के लिए बांस दिया चालीस हजार रुपये पर मंथ। अब इस ऑर्डर को पति और पत्नी दोनों ने अपनी अपनी तरफ से चैलेंज किया। जो पति था उसने ये कहा कि भाई चालीस हजार रुपये बहुत ज़्यादा है, इसको कम किया जाए। और जो पत्नी थी उसने कहा कि मेरे को मेंटेनेंस नहीं दिया गया, मुझे दो लाख रुपए पर मंथ मेंटेनेंस दिया जाए और बच्चे का मेंटेनेंस चालीस हजार से बढ़ा करके साठ हजार किया जाए। यानी कुल मिला के दो लाख साठ हजार पर मंथ मेंटेनेंस पत्नी ने क्लेम यहाँ पर किया था। अब पत्नी का कहना था कि भाई वो अमेरिका में जॉब करता है जो हस्बैंड है, और वहां से डॉलर्स में उसकी कमाई होती है, उसकी कमाई सात हजार एक सौ चौंतीस अमेरिकन डॉलर पर मंथ है। अब दोस्तों इस मामले पे फैसला होना था। अब जब ये मामला हाईकोर्ट में आया तो दिल्ली हाईकोर्ट ने पूरे मामले के तथ्य और परिस्थितियां देखी। सबसे पहले तो ये देखा कि जो पत्नी और पति है दोनों ही हाईली क्वालिफाइड है, और फिर ये देखा कि जो पति है ठीक है वो अमेरिका में काम करता है, सात हजार एक सौ चौंतीस अमेरिकन डॉलर उसको मिलते हैं, लेकिन इस बात को बिल्कुल भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता कि उसका खर्चा भी डॉलर में ही होगा। यानी सात हजार एक सौ चौंतीस उसको अमेरिकन डॉलर मिलते हैं। और मैं आपको बता दूं बाहर सेविंग करना बड़ा मुश्किल होता है। हमें लगता है यहाँ बैठ के कि सामने वाला डॉलर में कमा रहा है, लेकिन दोस्तों यहाँ जो चीज़ हम पाँच रुपये में खरीदते हैं वो पाँच डॉलर में खरीदते हैं। यानी सीधा सीधा जो चीज़ हमें यहाँ पाँच रुपए की पड़ रही है वहाँ पे उन्हें वही चीज़ साढ़े तीन सौ रुपये की पड़ रही है, तो खर्चा भी तो वैसा ही है ना। तो कोर्ट ने यही बात कही और कोर्ट ने कहा कि जितने भी डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे लगे हुए हैं उन सारे डॉक्यूमेंट से पता चलता है कि उनका खर्चा ही सात हज़ार अमेरिकन डॉलर है और बचत के नाम पे उनके पास बहुत ही कम पैसे बच पाते हैं। दूसरा यहाँ पे कहा कि भाई दोनों ही पति और पत्नी दोनों ही अच्छा कमाते हैं, दोनों ही आय लगभग इक्वल है, तो पत्नी को तो मेंटेनेंस दिया ही नहीं जाना चाहिए।
और जो बच्चा है, बच्चे के भरण पोषण की जिम्मेदारी दोनों पर है। तो जो चालीस हजार रुपये पर मंथ बच्चे के लिए मेंटेनेंस बांधा था, उस चालीस हजार रुपये को कम करके यहाँ कोर्ट ने कर दिया पच्चीस हजार रुपये पर मंथ, और पत्नी को किसी भी प्रकार का मेंटेनेंस ग्रांट नहीं किया गया। तो दोस्तों वही होता है, मांगने को तो आप कुछ भी क्लेम कर लो, लेकिन आपको मिलेगा ये कोई जरूरी नहीं। दो लाख रुपए पर मंथ मांगे थे, मिला एक रुपया भी नहीं। तो दोस्तों ये मामले के तथ्यों और परिस्थितियों पर डिपेंड करता है, बहुत हद तक इस बात पर भी डिपेंड करता है कि आपने अपने केस को कैसे प्रेजेंट किया है। वरना ऐसे भी मामलों की कमी नहीं है जहाँ पे पत्नी अर्निंग होती है और उसके बाद भी अच्छा खासा मेंटेनेंस उसको मिल रहा होता है। और दोस्तों ऐसे ही एक केस मेरे पास भी आया था interim maintenance के बाद। तो interim maintenance से पहले वो केस कहीं और चल रहा था, तो वहां पर क्या था कि interim maintenance ही तीस हजार रुपये पर मंथ पत्नी का बांध दिया गया था, वो भी तब जब पत्नी खुद अर्न करती थी। तो ऐसा नहीं है कि हर मामले में ऐसा होता है, अगर आप गलत तरीके से चीज़ों को लेके आए तो कई बार ऐसा होता है कि पत्नी के कमाऊ होने के बावजूद भी उसका मेंटेनेंस बन जाता है। तो ये हमारी गलत स्ट्रेटेजीज का परिणाम होता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको पूरी बात समझ में आ गई होगी। इस मामले का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाकर आप इस मामले की पूरी जानकारी ले सकते हैं। आज की इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.